अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जूरूर कीजेगा शुरू करते हैं Q7 में हमें क्या स्टेट्मेंट है हमारी the sum of 3 consecutive multiples of 8 is 888 find the multiples हमें क्या दिया गया है 3 consecutive multiples of 8 हमें कैसे निकालेंगे हम उनको हमें उनके बारे में multiples of 8 का मतलब क्या होता है जैसे कि हमें statement से clear होड़ा multiples of 8 क्या होंगे जैसे कि हमने मान लिया 8x अब हम अगर किसी भी x variable को 8 से multiply करते हैं तो वो 8 का multiple हो जाएगा x की value कुछ भी आए हमारे पास 1,2,3,4 कुछ भी हमारे पास आ सकती है अगर हम उसको 8 से multiply करेंगे वो क्या हो जाएगा हमारा 8 का multiple हो जाएगा अब consecutive हमने ऐसे last question में भी किया था consecutive का मतलब होता है लगातार 3 multiple हमारे 8 के होने चाहिए तो अगर हमारा पहला multiple 8 का 8x है x की value x की value कुछ भी आए जो हमारा first multiple आ जाएगा उसके बाद अगर हम उसमें 8 add करते हैं माल लिजे 8 के table है 8 के table में हम देखते हैं पहले 8 आता है फिर 16,24 तो ऐसे हम आगे जाएगे तो हर बार क्या होता हमारा 8 ही तो add होता है उसी के according अगर हम 8x में अगर हम 8 को add करते हैं तो हमा जाएगा उसमें क्या हो जाएगा 16 या तो आप second में एक बार 8 add कर दीजिए 8 प्लस आप इसको 8 भी लिख सकते हैं या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 8x प्लस 16 तो हमारे यह 3 consecutive multiples of 8 तो यह हमारा जो है question के according दिया हो है हम इसको कैसे लिखेंगे let the 3 first consecutive first multiple of 8 is 8x then other consecutive multiples are 8x plus 8 and 8x plus 16 these are the 3 consecutive multiples of 8 अब हम लगाएंगे इसके उपर according to condition हमें condition में क्या दिया गया है कि जो हमारे यह 3 multiples हैं इन सब का हमें क्या दिया गया है sum दिया गया है मतलब कि अगर हम इन तिनों को add करते हैं 8x plus उसके बाद हमारा यह जो second है 8x plus 8 again हम third हमारे पास क्या है 8x plus 16 अगर हम इन तिनों को add करते हैं इन तिनों को add करने के पास हमारे पास क्या आता है ट्रिपल एट, जो की क्या है, 8, 8 and 8, ये हमारा क्या आ गया, 3 consecutive multiples को add करने के बाद, हमारे पास आदा है, ट्रिपल एट जो हमें question में दिया गया है, अब हम क्या करेंगे, जो हमारे x वाले terms हैं, हम उनको एक साथ लिखेंगे, 8x plus 8x plus 8x, and जो हमारी other terms है, 8 plus 16 constant terms, 24 is equal to 888, ये हम हमारे पास ये आ जाएगा, अब हमारे पास क्या हो गया, 8, 16, 24, 24x plus 24 is equal to 888, यहां से हम क्या करेंगे, x की value निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, 24x is equal to 888 minus 24, 24x is equal to 864, x is equal to 864 divided by 24, हम इसको इससे divide करेंगे, हमारे पास क्या जाएगा, 36, यह हमारी क्या आ जाती है, x की value, अब हम जो multiples हैं 8 के, वो हम कैसे निकालने के, हमने क्या लिए थे, 8x, 8x plus 16, 8x plus 8, 8x plus 16, तो हम वहाँ पर क्या करेंगे, हमारा first multiple क्या आ जाएगा, 8 का, 8 multiplied by 36, 288, उसके बाद हम इसमें add, second और third को add कर देंगे, second multiple क्या आएगा, 288 plus 8, and third हमारा क्या आ जाएगा, 288 plus 16, third multiple हमारा क्या जाएगा, 288 plus 16, 304, अब हम इन तिनों को total करके देखेंगे, तो हमारे पास क्या आना जाए, 888, तो उसे हमारे पास clarification भी हो जाएगी, कि हमारा question ठीक है या नहीं, हम इन तिनों को add करेंगे, ये हमारे पास क्या आ गया, 888, तो इससे हमें पता लगता है, कि हमारा question ठीक है, जो हमने 8 के multiples निकाल ले है, वो हमारा right answer है, अब हमारा next question है, question number 8, जिसमें हमें दियेगे, three consecutive integers are such that, when they are taken in increasing order, कि हम उन्हें increasing order में लेंगे, अब increasing order में कुछ भी हो सकते हैं हमारे, लेकिन increasing order में लेने के लिए हम क्या मानेंगे, let first number be, x, तो increasing order में क्या होता है, हमेशा हमारा बढ़ता करम होता है, कि हमारा अगर एक number x है, तो next क्या होगा, हम उसमें एक भी add हो सकता है, दो भी add हो सकता है, तो हम क्या मानेंगे, according to question, जो हमारे क्या है, the numbers are, hence the numbers are, x, x plus 1, and x plus 2, जो की हमारा increasing number हमें show कर रहा है, कि अगर हमारा first number x है, तो हमारा next number क्या है, उसमें 1 add कर दिया, और उसके बाद third number जो है, उसमें हमने 2 add कर दिया, यह हमने assumption अपने तरफ से की है, उसके बाद हमें question में क्या बोलते हैं, कि if, हमने increasing order लिया, multiplied by 2, 3, and 4 respectively, respectively का मतलब होता है कि, करम शह, कि अगर हमें 2, 3, 4 दिया गया है, तो हमें 2 को multiply करना है, first number से, second number को multiply करेंगे 3 से, और third number को multiply करेंगे 4 से, respectively का यही मतलब होता है, कि आप ऐसे नहीं कर सकते, अपने मर्जी से, कि आप 2 से multiply x plus 1 को कर दें, या 3 से multiply x को कर दें, ऐसा हम नहीं कर सकते, respectively का मतलब होता है, जिस according, जिस increasing order में, हमने numbers लिए हैं, उसी के according, हमें first number को 2 से, second number को 3 से, और third number को 4 से multiply करना है, अब हमारा यह according to condition था first, अब हम यहाँ पर second condition लगाएंगे, according to condition 2, हमें क्या करना है, 3x, sorry 2 है इदर, 2x, 3x plus 1, हमें क्या करना है, पूरे whole number को 3 से multiply करना है, हम यहाँ पर सिरफ 3x नहीं लिख सकते, हम क्या करेंगे, x plus 1 को bracket में लिखेंगे, और 4 into x plus 2 लिखेंगे, यह हमें दिया गया है, इसमें हमें condition क्या दिगई है, div and multiplied by 2, 3 and 4 respectively, they add up to 74, यह क्या करते हैं, जब हम इनको multiply कर देते हैं, इन तीनो increasing number के orders को, इनको add करने के बाद, हमें जो है 74 मिलेगा, जब हम इन numbers को add करेंगे, तो जो answer है, वो क्या आएगा, 74 आएगा, अब हम क्या करेंगे, x की value यहां से निकालेंगे, हम x की value कैसे निकालेंगे, पहले हम क्या करेंगे, brackets open करेंगे, 2x plus 3x plus 3, plus 4x plus 8, यह हमारा क्या है, brackets open, हम क्या करेंगे, 4 को multiply, अंदर दोनो term से हम करेंगे, ना कि सिरफ 4 की multiply, x से करेंगे, तो हमारा question गलत हो जाएगा, ऐसे ही हम यहाँ पर 3 की multiply x plus 1 दोनों term से करेंगे, 3x plus 3, अब हम x की terms को add कर लेंगे 2x, 3x and 4x, यह हमारे पास क्या जाएगा, 9x, और यह हमारे पास क्या है, 8 plus 3, that is 11, 74, 9x is equal to 74 minus 11, that is 63, यहाँ से हमारी x की value क्या जाएगी, 63 by 9, that is 7, यह हमारे पास क्या जाएगी, x की value 7, तो हमारे numbers क्या हो जाएगे, so the numbers are, hence, yes, so आप कुछ भी लिख सकते hence, the numbers are, हमारा first number क्या हो जाएगा, 7, 7 plus 1, 8 and 9, this is the solution of the question number 8, अगर आपको कुछ समझ नहीं आए, तो आप मुझे whatsapp पे message कर सकते हैं, या आप मुझे नीचे comment box में comment भी कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए, तो please like, share और subscribe जुरू कीजेगा, thank you